हेलो व्रेबड़ी वेलकम बैक तो मैं चनल कोड़ हैकर्स तो आज की इस वीडियो में हम एरिया और परिमिटर और सर्कल निकालेंगे एक प्रोग्राम की मदद से सिंपल यूजर से इंपुट करवाएंगे हम रेडियस दैन उसको हम प्रोग्राम की मदद से आउटपुट देंगे एरिया और परिमिटर और सर्कल तो सिंपल सबसे पहले अपनी हैडर फाइज लिख लेनी हमने एश इंक्लियोर स्टूडियो डॉट अच दैन उसके वाद अपना मेन फंक्शन उसके वाद अपने करली ब्रेसिस स्टार्ट करके हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट कर लेना है तो जो यह सारे चीज़े हैं हमारे एरिया पैरिमिटर और रेडियस यह सब डैसिमल में भी हो सकती है तो हमें फ्लोट लेना पड़ेगा तो हम लिखेंगे फ्लोट एरिया पैरिमिटर और रेडियस अब हमने डेक्लेरेशन कर लिए वेरियबल्स की अब हमको यूजर से रेडियस का इंपूट लेना है तो इंपूट के लिए क्या यूज होता है हमारा स्कैन एफ तो scanf, %f क्योंकि float है then address of radius तो अब हमें radius भी मिल चुक है अब simple parameter और अरिया निकालना हमें circle का तो यह का क्या formula होता है πr² तो π इसमें हम लेंगे 3.14 तो radius का square मतलब radius into radius इसको आप power function से भी कर सकते है math.h लगाके मैंने नहीं किया क्योंकि मैं इसको simple रखना चाता हुथा तो अब हम parameter निकालेंगे तो जो हमारा parameter होता होग इसके बरावर होता है 2πr, तो π हमारा क्या 3.14 और r हमारा radius तो अब हमारा parameter निकल गया है हमारा area निकल गया है अब हमें simple इसको print कराना है तो हम लिखेंगे printf area equal to अब आपको जितने 0 चाहिए होता है आपको simple क्या करना होता है percentage, point कितने 0 चाहिए? दो, और हमारा क्या f? float है हमारा data type तो हमें f लगा लेना है then हम तोड़ी space दे देंगे space के बाद हम लिखेंगे parameter equal to percentage वही point to f तो अब हमारा ये दो चीज़े print हो जाएंगे बस हमें इसके अगए comma डालके लिखना है area, comma, parameter simple उसके बाद अपना return 0 और हमारा program खतम हो गया तो आप देख सकते ही ये हमारा पूरा program है काफी simple program था simple area और parameter निकाला था हमने और उसको फिर print करवा जेना था तो अब हम इसको run करके देखते है जैसे हम radius को 7 देंगे देखिए area इतना आता है, parameter इतना आता है अब आप इसमें और modification कर सकते हैं starting में लिख सकते हैं printf, enter the radius of the circle ऐसे से करके इसको और अच्छा बना सकते हैं वो आपकी अपनी modification है तो ऐसी वीडियो में लाता रहूँगा मेरी चनल के साथ बने रहे हैं मिलते हैं आप से next video में thank you for watching my video झाल